नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आषाढ़ कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि और सोमवार का दिन है। तृतीया तिथि आज देर रात एक बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट पर तक इंद्र योग रहेगा, उसके बाद वैधित योग लग जाएगा। साथ ही आज दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या ख़ास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर business शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज़ की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज यह योग सुबह पाँच बजकर बारह मिनट से शुरू हो चुका है और दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट से कल सुबह पाँच बजकर बारह मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के shubh muhurat यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर छः मिनट से शुरू हो चुका है और दोपहर दो बजे तक रहेगा। नया business शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने एक जुलाई की सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्ताईस जून की सुबह पाँच बजकर छब्बीस मिनट से सुबह छः बजकर चौवन मिनट तक और एक बार फिर सुबह नौ बजकर चौदह मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर दो बजकर तीस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर छः मिनट से शुरू हो चुका है और दोपहर दो बजे तक रहेगा।
जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर छः मिनट से शुरू हो चुका है और दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 26 जून की सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट से सुबह छः बजकर अट्ठावन मिनट तक और एक बार फिर सुबह नौ बजकर अट्ठारह मिनट से दोपहर एक बजकर बावन मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज शाम चार बजकर सोलह मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, मिथुन, कर्क और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह सात बजकर नौ मिनट से सुबह आठ बजकर चौवन मिनट तक। मुंबई सुबह सात बजकर बयालीस मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह सात बजकर छः मिनट से सुबह आठ बजकर बावन मिनट तक। लखनऊ सुबह छः बजकर सत्तावन मिनट से सुबह आठ बजकर इकतालीस मिनट तक। भोपाल सुबह सात बजकर सत्रह मिनट से सुबह आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। कोलकाता सुबह छः बजकर चौंतीस मिनट से सुबह आठ बजकर सोलह मिनट तक। अहमदाबाद सुबह सात बजकर छत्तीस मिनट से सुबह नौ बजकर अट्ठारह मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह सात बजकर इक्कीस मिनट से सुबह आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है पूर्व। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सुनहरा रहने वाला है। आज आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी आपको बहुत दिनों से इच्छा थी। आज किसी इंपॉर्टेंट कार्य में अपने से बड़े या किसी अनुभवी से सलाह लेकर ही आगे बढ़ने की कोशिश करें। आज आप मेहनत, धैर्य और समझदारी से काम निपटा लेंगे। आज आपको ज़मीन जायदाद से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। आज बिजनेस में रोज़ की अपेक्षा ज़्यादा मुनाफा होगा। आज आप घरेलू ज़रूरत की चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। कार्यों में जीवन साथी का सहयोग मिलने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है आठ।
वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए व्यस्तता से भरा हो सकता है। गृहस्थ जीवन की जिम्मेदारियों को निभाने का पूरा प्रयास करेंगे। छात्र अपने अधूरे काम पूरे कर लेंगे। परिवार में धार्मिक आयोजन के योग बन रहे हैं। आज अपने खान पान पर कंट्रोल रखें। आज आपसे कोई मदद मांग सकता है, आप उन्हें निराश नहीं करेंगे। आप जबरदस्ती किसी पर अपने काम या विचार थोपने की कोशिश ना करें। छात्रों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है दो। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन सफलता दिलाने वाला है। इंजीनियरिंग करने वाले छात्रों के लिए आज जॉब के अच्छे ऑफर मिल सकते हैं। आज आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण करने की आवश्यकता है। आज लोगों से बातचीत करते समय उचित शब्दों का प्रयोग करेंगे तो रिश्ते में मिठास बनी रहेगी। आज बिजनेस के किसी खास काम से आपको किसी दूसरे शहर की यात्रा पर जाना पड़ सकता है। लवमेट के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। किसी अच्छी जगह पर घूमने जाएंगे। आज आप घर के रुके कार्यों को पूरा करने का प्लान बनाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है सेवन। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उमंग से भरा रहने वाला है। आज निजी जीवन में सकारात्मकता लाने की कोशिश करेंगे और इसके लिए आप किसी महापुरुष का अनुसरण करेंगे। आज आपकी ज़्यादातर योजनाएं पूरी हो सकती हैं। आज लोगों से मिलने और बात करने में खुशी महसूस करेंगे। जीवन साथी के साथ रिश्ते में तालमेल बना रहेगा। आज आपको ज़्यादा जिद करने से बचना चाहिए। बेटे को सफलता मिलने से घर में खुशी का माहौल बनेगा। आज आपका दाम्पत्य जीवन सौहार्द से भरा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है छः। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। आज आपके शत्रु परास्त होंगे। अगर आप नया वाहन लेने का विचार कर रहे हैं तो परिवार वालों से आपको मदद मिल सकती है। काम के प्रति मेहनत देखकर आपके जूनियर आपसे सीखने की कोशिश करेंगे। दूसरे लोग भी आपकी योजना से प्रभावित होंगे। ज्वेलरी की डिजाइनिंग कर रहे लोगों को काम में सफलता मिलेगी। बाहर की मसालेदार चीज़ों को खाने से बचें, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। करियर में अच्छे बदलाव के योग हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है आठ। कन्या राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। आज जिम्मेदारियों को अच्छी तरह निपटाने में आप बहुत हद तक सफल रहेंगे। अपनी तरफ से हर मामले पर आपको सकारात्मक रहना होगा। व्यवहार में धैर्य और विनम्रता बनाए रखें। पुरानी समस्याओं पर दोस्तों से बातचीत होगी, आपको समाधान भी मिल सकता है। आज आपको नए इनकम सोर्सेज मिल सकते हैं। आज आपका बिजनेस अच्छा रहेगा। क्रिएटिव वर्क में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके रिश्तों में नई चेतना का संचार होगा। स्टूडेंट्स को करियर से रिलेटेड अच्छे मौके मिलेंगे। नए लक्ष्य को निर्धारित करने के लिए आज का दिन शुभ है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है एक। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कॉन्फिडेंस से भरा रहेगा। आज आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। किसी विशेष कार्य के प्रति चल रहे प्रयासों से आज बेहतर परिणाम मिलेंगे, लेकिन अपने उसूलों के साथ आप किसी भी प्रकार का समझौता नहीं करेंगे। आज समाज में आपका उचित मान सम्मान बना रहेगा। आज किसी के साथ भी उलझने से बचना चाहिए। आज किसी उलझे हुए मामले को सुलझाने के लिए बहुत अधिक धैर्य की जरूरत है। आज आपके व्यापार में दो गुना वृद्धि होने के योग बन रहे हैं। आज आपका झुकाव किसी नए काम की ओर हो सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है पाँच। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। भाई बहनों के साथ रिश्ते में मजबूती आएगी। किसी काम में उनका सहयोग भी मिलेगा। आज आपकी कोई निजी समस्या सुलझ सकती है। आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा। आज आप पुराने दोस्तों से मिलने की कोशिश करेंगे। आज आपकी मदद की जरूरत के समय कोई ऐसा व्यक्ति आपकी मदद करेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। आपके पॉजिटिव नजरिए से जरूरी काम पूरे होंगे और काम निपटाने के नए तरीके भी आपको मिलेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है सिक्स। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन बेहतरीन रहने वाला है। आज आपके नए विचार आपके आत्मविश्वास तथा आत्मबल को बढ़ाएंगे। आज कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल सकता है। आज किसी भी स्थिति में घबराने के बजाय उनका समाधान ढूंढने की कोशिश करेंगे तो आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। बिजनेस के सिलसिले में आपकी विदेश यात्रा भी हो सकती है। आज आप कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीद सकते हैं। आज आपको किसी नए ग्रुप से जुड़ने का अवसर मिलेगा। आप व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों क्षेत्रों में तालमेल बनाकर चलेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है चार। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा बना रहेगा। अपने करियर को लेकर आप किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा करेंगे। आप अपने गुरु से करियर के बारे में परामर्श ले सकते हैं। आज ऑफिस के कामों में उलझने आएंगी, लेकिन समस्याओं से मुक्ति पाने का रास्ता भी ढूंढ लेंगे। स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने और अनुशासित दिनचर्या रखने से आप स्वयं में ताजगी और ऊर्जा महसूस करेंगे। दाम्पत्य जीवन खुशनुमा बना रहेगा। संतान सुख की प्राप्ति होगी, जिससे घर में छोटी सी पार्टी हो सकती है।
आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है दो। कुंभ राशि वालों, आज का दिन परिवार वालों के साथ बीतेगा। आज आपको जो अच्छा लगता है उस काम में समय बिताइए, इससे आपको शांति और ऊर्जा मिलेगी। आज आप अपने कामों को बहुत सावधानी और कुशलता से करेंगे। आज संतान पक्ष से आपको सहायता मिलेगी। आज की गई मेहनत का भविष्य में बेहतरीन परिणाम मिलने वाला है। आज आपके दाम्पत्य जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। घर के बुजुर्गों का स्नेह एवं आशीर्वाद भी आपके मनोबल को बनाकर रखेगा। आज आप अपने पिता के साथ किसी रिश्तेदार के यहाँ जा सकते हैं। आज परिवार वालों को शॉपिंग कराने ले जा सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है आठ। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आपको बिजनेस में कोई बड़ी डील मिल सकती है, इससे आपको धन लाभ होगा। किसी शुभ समाचार के मिलने का योग नजर आ रहा है। आज आपकी मेहनत और सूझबूझ से कोई रुका हुआ काम पूरा हो जाएगा। आज मनपसंद कामों में दिलचस्पी लेंगे। सामाजिक गतिविधियों में भी आज आपका योगदान बना रहेगा। आज बातचीत के माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। आज पारिवारिक रिश्तों के बीच सामंजस्य बनाने में आप सफल रहेंगे। आप आत्मविश्वास के साथ जीवन में आगे बढ़ेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है चार। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज जेब में थोड़ी मिश्री रखें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज अपने इष्ट देव का स्मरण करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों, आज के दिन आपके विचारों और भावनाओं में तालमेल रहेगा। धन लाभ की उम्मीद है। moolank दो, व्यवसाय संबंधी सरकारी मामलों को समय रहते सुलझाना जरूरी है। moolank तीन, आज कई सालों की मेहनत का अच्छा फल आपको मिलेगा। खुशी आपके चेहरे पर साफ दिखेगी। moolank चार, आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है। आप अपने लक्ष्य के बेहद करीब रहेंगे। moolank पाँच, ऑफिस में आज आपके ऊपर वर्कलोड बढ़ सकता है, जिससे आपको एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा। moolank छः, आज विरोधी आपके व्यक्तित्व के आगे परास्त होंगे, आपसे दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाएंगे। moolank सात, आज किसी दूसरे के भरोसे न बैठें, उचित मेहनत भी करना जरूरी है। moolank आठ, आज रुके काम को निपटाने के लिए समय अनुकूल है। परिवार के साथ सामंजस्य बैठाने में आसानी रहेगी। moolank नौ, आज आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए फॉर्म भरेंगे। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे सीढ़ियों के नीचे खाली जगह के बारे में।
कई लोग घर बनवाते समय जगह बचाने के चक्कर में सीढ़ियों के नीचे पूजा घर, रसोई या बाथरूम बनवा लेते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार सीढ़ियों के नीचे कभी भी पूजा घर, रसोई या बाथरूम का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। सीधे शब्दों में कहें तो सीढ़ियों के नीचे किसी भी ऐसी चीज़ का निर्माण नहीं करवाना चाहिए जो रोज़मर्रा के कामों के लिए उपयोग में आती हो। अगर आप वहाँ कुछ बनवाना ही चाहते हैं तो एक स्टोर रूम बनवा सकते हैं जिसमें आप एक्स्ट्रा सामान रख सकते हैं जो कभी-कभी काम में आए। इसके अलावा कुछ लोग सीढ़ियों में जूते चप्पल रखने के लिए रैक या अलमारी भी बनवा देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, आप ही के लिए नुकसानदेह है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा सीढ़ियों के नीचे खाली जगह के बारे में। उम्मीद है कि आप भी इस vastu टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज आषाढ़ कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि और सोमवार का दिन है। तृतीया तिथि आज रात एक बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक इंद्र योग रहेगा, उसके बाद वैधित योग लग जाएगा। इंद्र योग के दौरान राज्य पक्ष के कार्यों में अथवा सरकारी कामों में सफलता जरूर मिलती है। वहीं अगर वैधित योग की बात करें तो ये योग स्थिर कार्यों हेतु ठीक है, परंतु यदि कोई भागदौड़ वाला कार्य अथवा यात्रा आदि करनी हो तो इस योग में नहीं करनी चाहिए। साथ ही आज दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। 27 नक्षत्रों की श्रेणी में उत्तराषाढ़ा 21वां नक्षत्र है। इस नक्षत्र के स्वामी सूर्यदेव हैं। इस नक्षत्र का पहला चरण धनु राशि में और बाकी तीन चरण मकर राशि में स्थित होते हैं। इसलिए इस नक्षत्र का प्रभाव धनु और मकर राशि के जातकों पर ज़्यादा रहता है। इस नक्षत्र में जन्मे जातक अपने लक्ष्य की प्राप्ति और अपने प्रयासों को सफल बनाने में सक्षम होते हैं। साथ ही ये परंपराओं का सम्मान करने वाले होते हैं, इसलिए इन्हें परंपराओं को तोड़ने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं हैं। इस नक्षत्र में जन्मे जातकों को उच्च प्रशासनिक सेवाओं में सफलता मिलती है। इनमें कुशल नेतृत्व क्षमता होती है। यह राजनीति, जज, आईएएस ऑफिसर, सीए आदि क्षेत्र में अधिक सफल होते हैं। साथ ही इस नक्षत्र के दौरान शिल्प कला से जुड़े कार्य, विद्या आरंभ, कृषि से संबंधित कार्य, vastu शांति और भवन निर्माण आदि कार्य करना शुभ माना जाता है। हाथी के दांत को उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है, जबकि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का संबंध कटहल के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्मे जातकों को उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के दौरान कटहल के पेड़ की पूजा करना चाहिए और इससे बनी चीज़ों को उपयोग में नहीं लाना चाहिए। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो ये थी आज इंद्र योग, वैद्युत योग और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के बारे में चर्चा। और अब बात करते हैं आज सोमवार और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के संयोग में विभिन्न शुभ फलों की प्राप्ति के लिए क्या उपाय करने चाहिए।
अगर आपको व्यापार के लाभ में पैसों की लगातार कमी हो रही है या व्यापार में आपको लाभ नहीं मिल पा रहा है, जिससे आप कुछ नया करने की सोच नहीं पा रहे हैं और आपका मनोबल कम होता चला जा रहा है, तो इसके लिए आप कोई भी नया काम शुरू करने से पहले अपने पास दो सफ़ेद फूल रख लें और जब काम हो जाए तो उन्हें बहते पानी में प्रवाहित कर दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके व्यापार में धन लाभ होना शुरू हो जाएगा। अगर घर में किसी बात को लेकर सदस्यों के बीच अनबन रहती है, जिसके कारण आपका मन बेचैन रहता है, तो आप सोमवार के दिन घर के नज़दीकी मंदिर में भगवान शिव जी को बेलपत्र चढ़ाएं और साथ ही किसी ज़रूरतमंद को एक कटोरी चावल दान करें। आज के दिन ऐसा करने से आपका मन शांत रहने लगेगा और परिवार के माहौल में पॉजिटिविटी आने लगेगी। अक्सर उपलब्धियां सामने होते हुए भी आपको नज़र नहीं आती हैं। ऐसा तब महसूस होता है जब आपके पास सब कुछ होते हुए भी आपको लगे कि आपके पास कुछ नहीं है। तो इसके लिए आप सोमवार के दिन कुश या कंबल के आसन पर बैठकर तुलसी या रुद्राक्ष के बनी माला से कम से कम 108 बार भगवान शिव के मंत्र का जप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम ऐं ह्रीं सोमाय नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में चल रही समस्याएं समाप्त होंगी, साथ ही आप उपलब्धियों का लाभ उठाने में सफल होंगे। अक्सर भागदौड़ भरी लाइफ में कई बार इंसान किसी काम को लेकर इतना परेशान हो जाता है कि उलझन में आ जाता है। अधिकतर लोगों के साथ ऐसा होना आम बात है। इससे बचने के लिए सोमवार के दिन नहा धोकर तुलसी के पौधे की 11 बार परिक्रमा करें और साथ में घी का दीपक जलाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपका स्ट्रेस कम होगा, लिहाजा आपका जीवन सुखमय बनेगा। आपने देखा होगा आपको उस समय काफ़ी गुस्सा आता है जब काफ़ी मेहनत करने के बाद भी परिणाम अच्छे नहीं मिल पाते हैं। आपको याद सब कुछ रहता है लेकिन परीक्षा के समय भूल जाते हैं। तो आप चांदी का एक चौकोर टुकड़ा बाहर जाते समय अपनी जेब में हमेशा रखें। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपनी मेहनत का बेहतर परिणाम मिलेगा, साथ ही आपकी स्मरण शक्ति भी बढ़ेगी। अगर आप अपने किसी विरोधी से परेशान हैं तो उससे मुक्ति पाने के लिए आज के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाएं। साथ ही शिव जी के इस मंत्र का 11 बार जप करें। मंत्र है ओम शं शं शिवाय शं शं कुरु कुरु ओम। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने विरोधियों से जल्दी ही छुटकारा मिलेगा। अगर आप अपने धन धान्य और भौतिक सुखों में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि के कार्यों से निवृत्त होकर अपने घर के आसमान आसपास किसी शिव मंदिर में जाकर जल में थोड़ा गंगा जल डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। साथ ही भगवान से हाथ जोड़कर प्रार्थना करें।
आज के दिन ऐसा करने से आपके धन्य धान्य, धन धान्य और भौतिक सुखों में बढ़ोतरी होगी। अगर आप विद्या के क्षेत्र में उपलब्धि हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद माँ सरस्वती की उपासना करनी चाहिए। पहले धूप दीप से उनकी आरती करनी चाहिए और उन्हें पुष्प अर्पित करने चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको विद्या यंत्र की स्थापना करनी चाहिए। आप खुद भी इस यंत्र को बनाकर स्थापित कर सकते हैं। आज के दिन एक नौ वर्ग का, एक वर्ग में नौ खाने बनाइए। सादे कागज पर लाल पेन से बना लीजिए और अगर भोजपत्र और अष्टगंध और अनार की कलम हो तो कहने ही क्या है। उसमें तीन तीन की संख्या में तीन कॉलम बनाइए। पहले कॉलम में बाईं से दाईं तरफ ग्यारह, एक और आठ, दूसरे कॉलम में बाईं से दाईं तरफ चार, सात और नौ, फिर तीसरे कॉलम में पाँच, बारह और तीन लिखिए। यंत्र को बनाने के बाद उसे देवी माँ के सामने रखकर उसकी विधि पूर्वक पूजा करें। फिर उस पर देवी माँ के मंत्रों का जप करके उसे सिद्ध करें। आप जितने ज़्यादा मंत्रों का जप करेंगे आपको उतना ही लाभ होगा। मंत्र से सिद्ध करने के बाद आप उस यंत्र को अपने स्टडी रूम में रख सकते हैं या ताबीज़ में भरवा कर अपने गले में धारण कर सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आपको विद्या के क्षेत्र में उच्च उपलब्धियां हासिल होंगी। अगर आपको कोई परेशानी है और आप उसका हल नहीं निकाल पा रहे हैं तो अपनी परेशानी का हल निकालने के लिए आज के दिन जल में कुछ बूंद दूध मिलाकर शिवलिंग पर अर्पित करें। साथ ही ग्यारह बेलपत्र पर चंदन से ओम लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और धूप दीप आदि से विधिवत शिवलिंग की पूजा करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी जो भी परेशानी होगी उसका हल जल्दी ही निकलेगा। अगर आप अपनी आमदनी को बढ़ाना चाहते हैं तो आज के दिन शिवलिंग पर दूध अर्पित करें। अगर संभव हो तो गाय का दूध अर्पित करें। साथ ही शिव मंत्र का ग्यारह बार जप करें। मंत्र है ओम नमः शिवाय। इस प्रकार जप पूरा होने के बाद अपनी आमदनी में बढ़ोतरी के लिए भगवान के सामने हाथ जोड़कर विनती करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। अगर आपको लगता है कि किसी नज़र दोष या टोने टोटके के कारण आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है तो अपने घर के किसी सदस्य से कहें कि आज के दिन एक नींबू लेकर उस पर काले रंग से क्लींग लिखकर आपके ऊपर से छः बार क्लॉकवाइज और एक बार एंटी क्लॉकवाइज उतार दें। उतारने के बाद उस नींबू के बीच में से दो भाग कर दें, लेकिन ध्यान रहे नींबू पूरी तरह से अलग नहीं होना चाहिए।
इस प्रकार काटने के बाद उसे अपने घर से बाहर किसी निर्जन स्थान पर फेंक दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके ऊपर से नज़र दोष या टोने टोटके का असर कम होगा और आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर आप राजनीति में कदम रखना चाहते हैं लेकिन आपको घर से सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, तो आज आपको चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा डालना चाहिए। अगर लाल चींटियां हो तो और भी अच्छा है। आज के दिन ऐसा करने से आपको घर वालों का सपोर्ट मिलेगा और आप राजनीति के क्षेत्र में अपना परचम लहरा पाएंगे। तो ये सारी चर्चा थी आज इंद्र योग, वैधृति योग और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के बारे में। साथ ही आज के दिन कौन से विशेष उपाय करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, हमने इसकी भी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का फायदा जरूर उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आपका रुका हुआ व्यावसायिक धन वापस मिलने की संभावना है। आपका व्यापार भी आगे बढ़ेगा। बी, नौकरी में किसी कार्य के सिलसिले में आपकी यात्रा हो सकती है। आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी रहेगी। सी, आप जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सतर्क रहेंगे और डॉक्टर की डॉक्टर का परामर्श भी लेंगे। डी, आपके लिए विवाह के योग बन रहे हैं, रिश्ते में बात आगे बढ़ सकती है। ई, आपके लिए अचानक धन प्राप्ति के सुखद संयोग बन रहे हैं, आप कोई वाहन खरीदने का प्लान करेंगे। एफ, आज आप आध्यात्मिक गतिविधियों में शामिल होंगे, वहां जाकर आपको आनंद की अनुभूति होगी। जी, हायर स्टडी के लिए आप विदेश जाने का विचार बनाएंगे, आप इसके लिए प्रयास कर सकते हैं। एच, आप अपनी मेहनत से सिविल परीक्षा पास करेंगे, प्रशासनिक फील्ड में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आई, आज आप घर रहकर बच्चों के साथ समय बिताएंगे, उनकी पढ़ाई के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जे, आप अपने बच्चों के साथ किसी हिस्टोरिकल प्लेस पर जाएंगे, बच्चे आपसे प्रसन्न रहेंगे। के, आप कार्य क्षेत्र में जो भी कार्य हाथ में लेंगे उसे समय पर पूरा करेंगे, आपके सीनियर्स आपसे खुश होंगे। एल, जॉब चेंज करने के योग बन रहे हैं, नई जॉब में तरक्की से आप प्रसन्न होंगे। एम, आज आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, कहीं से धन आगमन होगा।
एन, आज आपको किसी सामाजिक उत्सव में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा, आप कुछ नया अनुभव करेंगे। ओ, बैंकिंग फील्ड से जुड़े लोग अपने जॉब में सफलतापूर्वक काम करेंगे। पी, आप अपने व्यवसाय में कुछ परिवर्तन करेंगे, कोई नया प्रोजेक्ट लेकर आएंगे जो लाभप्रद रहेगा। क्यू, आप सेना या पुलिस में हैं तो अपने कार्यक्षेत्र में कोई प्रशंसनीय कार्य करेंगे। आर, आप अपने हेल्थ को लेकर सतर्क रहें, समय-समय पर चेकअप कराते रहें। एस, आप मैनेजमेंट से रिलेटेड जॉब कर रहे हैं तो आप जॉब बदलने के लिए कोशिश करेंगे। टी, आपके लिए आज का दिन बढ़िया है, बच्चे आज स्कूल से घर खुशखबरी लेकर आ सकते हैं। यू, लंबे समय से रुका हुआ कोई कागजी काम आज आसानी से पूरा होगा। वी, कोई कानूनी मामला आज सुलझ जाएगा जिससे आपको रिलैक्स फील होगा। डब्ल्यू, कार्यक्षेत्र में आपके विचार आपकी जगह बनाने में मदद करेंगे। सहकर्मी आपकी कार्यक्षमता से प्रभावित होंगे। एक्स, आज आपको अलग-अलग सोर्सेज से धन लाभ होगा जिससे आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर बनेगी। वाई, आज आप नए लोगों से मिलेंगे जो आपको बहुमूल्य जानकारी देंगे जिससे आपको लाभ होगा। जेड, आपकी सफलता में आपकी किस्मत और कड़ी मेहनत दोनों का ही हाथ होगा, आपको खुशी मिलेगी। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं भगवान कृष्ण के एक ऐसे अनोखे मंदिर के दर्शन जहां कृष्ण जी के साथ राधा और रुक्मिणी जी दोनों विराजमान हैं। ये मंदिर है उत्तर प्रदेश के झांसी शहर में। यहाँ भगवान कृष्ण जी एक ओर राधा जी का विग्रह तो दूसरी ओर रुक्मिणी जी का विग्रह सबको आकर्षित करता है। कहा जाता है कि सन 1780 में रानी लक्ष्मीबाई की सास माँ सक्कूबाई ने यह मंदिर बनवाया था। वैसे इस मंदिर को मुरली मनोहर के नाम से जाना जाता है। लोग दूर दूर से यहाँ भगवान राधा कृष्ण रुक्मिणी जी के दर्शन करने आते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस अद्भुत मंदिर के दर्शन। आजकल हम आपको राधा कृष्ण के खूब दर्शन करा रहे हैं। हम गोकुल गए, हम वृंदावन गए, हमने आपको गोकुल के आसपास के मंदिरों के दर्शन कराए, वृंदावन के आसपास के मंदिरों के दर्शन कराए। हमने तरह तरह के वो मंदिर, उन 84 खंभों वाला मंदिर जिसको गिनते रहिए तो वो कभी 84 पूरे आते ही नहीं, हाँ 84 खंभे। तो हमने अलग अलग तरह के दर्शन आपको मंदिर के कराए। क्यों? वंदे कृष्णम जगत गुरु, इस जगत के गुरु श्री कृष्ण की वंदना।
जैसे योग में कहते हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, तो वैसे ही मनुष्य की अंतश्चेतना का एक क्रम है, एक क्रम में मूव करती है। जो व्यक्ति जिस चीज से जितनी जल्दी और जितना आप्यायित होकर मुक्त होता है, भगवान कृष्ण के 8 महारानियां थीं और 16,000 रानियां थीं और वो इसीलिए योगराज कहलाते थे, योगियों के राजा। तो श्री कृष्ण के इन तमाम रूपों के हर रूप के दर्शन करने, हर रूप को आत्मसात करने और जिसको, जिसने इस प्रकार जीवन की गतियों को भोग कर जी लिया हो, वो उन स्थितियों से बाहर निकलकर आगे बढ़ता है और ऐसा व्यक्ति ही दुनिया को गीता का ज्ञान देता है और तभी वो व्यक्ति कहलाता है वंदे कृष्णम जगतगुरु। तो श्री कृष्ण, जगतगुरु श्री कृष्ण के तमाम विग्रहों की हम इसीलिए बार-बार आपको दर्शन कराते हैं ताकि आप भी श्री कृष्ण के अनेक स्वरूपों से आप्यायित होकर श्री कृष्ण के अनोख स्वरूप, अनेक स्वरूपों का मनन करके, चिंतन करके और आप मुक्त हो सकें, आगे बढ़ सकें और गीता जैसे परम ज्ञान को प्राप्त करने की ओर अग्रसर हो सकें। और अब बात करेंगे सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे शंक्वाकार आकृति के चेहरे वाले लोगों के इंटरेस्ट यानी किसी खास चीज में उनकी रुचि के बारे में। देखिए, हमने बताया आपको कि शंकु यानी ऊपर चौड़ा नीचे पतला। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों का चेहरा शंकु के आकार का यानी ऊपर की तरफ चौड़ाई में अधिक और नीचे की तरफ चौड़ाई में कम होता है, वे लोग आध्यात्मिक चीजों, धर्म, संस्कृति, साहित्य, ग्रंथ आदि के बारे में जानने के लिए बड़े ही उत्सुक होते हैं। इस तरह के विषय को पढ़ने के लिए ये लोग हमेशा तैयार रहते हैं। साथ ही इन लोगों पर एक अलग ही तरह की दैवी कृपा बनी रहती है। ये लोग अपने काम के लिए कभी भी दूसरों के भरोसे नहीं रहते। भगवान की कृपा से इनके सारे काम एक के बाद एक बनते चले जाते हैं। अपनी मेहनत का फल इन्हें अवश्य ही मिलता है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा शंक्वाकार आकृति के चेहरे वाले लोगों के इंटरेस्ट यानी किसी खास चीज में उनकी रुचि के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 24 जून को आषाढ़ कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है। तृतीया तिथि में परवल की सब्जी या उससे बनी कोई अन्य चीज खाना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। तृतीया तिथि आज देर रात एक बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी जो कि कल रात ग्यारह बजकर बारह मिनट तक रहेगी। चतुर्थी तिथि में मूली का सेवन करना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं।
बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है दक्षिण पूर्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज जरूरतमंद व्यक्ति को खाना खिलाइए, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें www.indiatv.in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।